साथियों नमस्कार, मैं प्रमोद कुमार आपका स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। भाइयों, जैसा कि आप देख पा रहे हो, हमने अपने पौधा गन्ने की कटिंग शुरू करा दी है, जिसकी बुवाई हमने पिछले साल 20 मार्च को Trench vidhi द्वारा की थी। तो साथियों, पहले मैं आपको अपने खेत में गन्ना दिखाता हूं, उसके बाद आपको बताऊंगा इस खेत में कौन सी गन्ना वैरायटी है। तो साथियों, आप देख पा रहे होंगे कि हमारे खेत में बहुत ही शानदार गन्ने की लंबाई भी है और किसान साथियों, देखने से तो यही प्रतीत होता है कि हमारे इस खेत में बहुत ज़बरदस्त गन्ना पैदावार देगा, लेकिन किसान साथियों, ये जो हमारा खेत है ये पूरे बारह बीघे का है और हमारे यहाँ जो बीघा है वो पाँच बिसे का है। तो किसान साथियों, जब इस खेत का सारा गन्ना कट जाएगा तब आपको इसका बिल्कुल एक्यूरेट गन्ने ने कितना वजन दिया वो बताया जाएगा। तो किसान साथियों, उन किसान साथियों से अनुरोध है जिन्होंने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को ऑल पर दबा दें और साथ में वीडियो को लाइक करें और दूसरे साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप देख पा रहे हो, हमारे खेत में गन्ना वैरायटी जीरो एक सौ अट्ठारह है। तो किसान साथियों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, कुछ इस प्रकार हमारी लेबर ने फांदी बनाई है और हमारी लेबर ये बोल रही है कि 35-40 किलो की फांदी है। लेकिन किसान साथियों, जब हम अपने गन्ने को टिपलर में भरवाएंगे उससे पहले एक फांदी का वेट करके लाएंगे, ताकि किसान भाइयों उसी हिसाब से टिपलर में गन्ना भरवाया जाएगा। क्योंकि किसान भाइयों, अगर फांदी में अधिक वेट हुआ तो किसान भाइयों बहुत दिक्कत आ जाती है, मिल पर काफ़ी फांदी उतार के दोबारा से लाद के लानी पड़ती हैं। तो किसान भाइयों, आप देख पा रहे होगे लंबाई हमारे खेत में बहुत ज़बरदस्त है गन्ना वैरायटी जीरो एक सौ अट्ठारह की। तो बहुत सारे साथियों के मन में अब एक सवाल आ रहा होगा कि इस वैरायटी में इतनी लंबाई कैसे ली है। तो किसान साथियों, इसका अपना एक अलग ही फार्मूला होता है इस वैरायटी से लंबाई और अधिक ब्यांत लेने का। तो मैंने पिछली वीडियो में उसके बारे में सब कुछ बताया है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं कि किस प्रकार गन्ना वैरायटी जीरो एक सौ अट्ठारह से अधिक से अधिक पैदावार ली जा सकती है। और साथियों, आपको मैं दोबारा से गन्ने की लंबाई दिखाता हूं। आप देख पा रहे होंगे कि काफ़ी अधिक गन्ने की लंबाई है और भाइयों बहुत ही अच्छा खासा गन्ने में ब्यांत भी है। और किसान भाइयों, सबसे अच्छी इस वैरायटी की खासियत ये है कि इसमें गन्ने का अंगोला लास्ट तक हरा भरा बना रहता है, इतना नहीं सूखता जितना और गन्ना वैरायटियों में सूख जाता है। तो किसान भाइयों, इसी कारण इस गन्ने में अधिक वेट भी होता है। और साथियों, साथ में आपको ये भी बताना चाहूँगा कि हमने पहली दफ़ा अपने खेत में सिंगल लाइन ट्रेंच विधि से गन्ने की बुवाई की थी, जिसकी लाइन से लाइन की दूरी किसान भाइयों पाँच फुट रखी है। और वहीं साथियों, हमने अपने कुछ खेतों में डबल लाइन ट्रेंच से गन्ने की बुवाई की है, उसकी भी दूरी किसान भाइयों हमने पाँच फुट रखी है। और साथियों, दोनों ही विधियों में डबल आँख के गन्ने से बुवाई की गई है। तो साथियों, अब चलते हैं एक फांदी का वेट करने। तो किसान भाइयों, आप देख पा रहे होगे मैं एक फांदी टिपलर में रख के लेके आया हूँ और इस कांटे
मैं गन्ना ही बता रहा हूँ है।
मैं दीना कितना बढ़ रहा है।
पर हमने
बढ़ रहा गन्ना।
हाँ।
गन्ने की फांदी को रख दिया है।
इक्या इक्यावन किलो तीन सौ ग्राम है।
तो आपने देखा किसान साथियों, इक्यावन किलो 380 ग्राम के आसपास हमारे एक फांदी में
गिना इक्यावन किलो तीन सौ इक्यावन किलो मान लेंगे सारे हल्लो हो आप टिपलर पर हल्लो होना के कांटो वेट
हाँ तो देखिए।
वजन आ रहा है।
पहले
गिनो इक्यावन किलो तीन सौ अस्सी ग्राम है ये।
साथियों, आपको मैं दोबारा से दिखाने की कोशिश करता हूं।
उठा के पहले वो कह रही पचास किलो।
जैसा कि आप देख पा रहे हो, इक्यावन किलो 380 ग्राम के आसपास।
अब तो ये पल्लव को हाथ पाम करो भी हाल होगी। पल्लव को बिल्कुल लाल है सही बोल लगे को।
तो किसान भाइयों, उसी हिसाब से अपने टिपलरों में अब हम इसको भरवाएंगे, क्योंकि किसान भाइयों हम एक साथ दो टिपलर लेके जाते हैं, एक अपने होलैंड से, एक अपने मेसी से।
ये हाल लो एक जगह ठाड़ो है सकता नहीं। ये हाल लो टिपलर वाली कर रहोगे।
मेसी से हमारे टिपलर में उनचास कुंटल गन्ना तुलता है, वहीं हमारे होलैंड से चवालीस कुंटल के आसपास गन्ना तुलता है। तो किसान भाइयों, उसी हिसाब से अपने दोनों ही टिपलरों में गन्ना लदवाया जाएगा। तो किसान भाइयों, आप देख पा रहे हो ये हमारा जो टिपलर है ये होलैंड वाला है। इसमें होलैंड के हिसाब से चवालीस कुंटल के आसपास गन्ना भरवाएंगे किसान साथियों। और आप देख पा रहे होंगे किसान भाइयों, बहुत थोड़े गन्नों में ही फांदी तैयार हो जाती है और काफ़ी अधिक वेट है, क्योंकि किसान भाइयों गन्ना वैरायटी जीरो एक सौ अट्ठारह बहुत ज़बरदस्त वेट देती है। आप देख पा रहे होंगे साथियों, तीन आदमी एक साथ एक फांदी को उठाते हैं। तो किसान भाइयों, जैसा कि आपने देखा हमारे इस खेत में Trench vidhi ka ganna है और साथियों पहली दफ़ा हमने सिंगल लाइन ट्रेंच से गन्ने की बुवाई की है। इससे पहले हम डबल लाइन ट्रेंच गन्ने की बुवाई करते थे। तो साथियों, जौन सी ही विधि कामयाब होगी उसी से आगे को अपने खेतों में गन्ने की बुवाई की जाएगी। अगर सिंगल लाइन ट्रेंच में अधिक गन्ना निकलता है तो साथियों इसी विधि से अपने खेत में हम आगे को गन्ने की बुवाई करेंगे।
तो साथियों, कुछ दिन पहले मैंने अपने इस खेत की वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको 0118 की पेढ़ी दिखाई थी और किसान भाइयों आपको बताया था कि तब ये सारा खेत कट जाएगा, तब आपको इसका एवरेज बताया जाएगा। तो साथियों, आप देख पा रहे होंगे ये हमारा काफ़ी बड़ा खेत है। साथियों, ये खेत हमारा 25 बीघे का है, जिसमें किसान साथियों 1605 कुंटल गन्ना निकला है। आप एवरेज निकाल सकते हो। और हमारे यहाँ पर जो बीघा है किसान साथियों, वो पाँच बिसे का है। तो किसान भाइयों, आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, दूसरे साथियों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जिन साथियों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।